अस्लामौनीकूम कैसे हो प्यारे बच्चो बढ़ाई हो रही है गर में ममा को तंग तो नहीं कर रहे अच्छे से पढ़ना है गर में और ममा का कहना मानना है सारे बच्चे बहुत अच्छे हैं अपनी ममा का कहना मानते हैं और अच्छे से दिल लगा कर पढ़ते हैं प्यारे बच्चों मैं आपकी टीचर आपके साथ स्टडी स्टार्ट करने से पहले हम लोग पहला कलमा पढ़ लेते हैं ठीक है आपने मेरे साथ पढ़ना है ओके आउजू बिल्लाही मिन श्याइतवान इर्वजेम बिस्मिल्लाही र्रह्मान इर्वजेम पहला कलमा तयब तयब माने पाक ला इलाह इल्लाहु महम्मद रसूल्लाह अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और महम्मद सलल्लाह अलेह वा आलेही वसल्म अल्लाह के रसूल हैं शाबाश अब हम अपने सबक की तरफ आते हैं आज मैं आपको अलिफ मत आ की पढ़ाई करवाऊंगी और अलिफ मत आ से शुरू होने वाले अलफाज पढ़ाऊंगी ठीके अलिफ मत आ से आएना अलिफ मत आ हमजा ये आ ए नुन हे ना आएना टीचर के साथ पढ़ें अलिफ मत आ हमजा ये आ ए नुन हे ना आएना सेकिंड वर्ड है हमारा आम अलिफ मत आ मिम साकिन अलिफ मत आ से आम अलिफ मत आ मिम साकिन आम अलिफ मत आ से आस्मान अलिफ मत आ सेन अलिफ मत आ सेन आस मिम अलिफ मा नुन साकिन आस्मान अलिफ मद आ नून आंखे साकिन आंख अलिफ मद आ से आंख अलिफ मद आ नून आं सिन्वावसू आंसू अलिफ मद आ से आंसू Very good यह है हमारी बस्री पढ़ाई Parents एक बात याद रखिएगा यह जो बस्री पढ़ाई और साइट वर्ड्स है इनकी आपने रीडिंग करवानी है बच्चों को जिस तरह यह बस्री पढ़ाई है तो आपने हिज्जों से पढ़ाना है बच्चों को बच्चे देखकर पढ़ सकें बस्री का मतलब देखना होता है ना तो बच्चे देखकर पढ़ सकें जैसे यह आम है बच्चों टीचर के साथ पढ़ें अलिफ मत आ मिमसाकिन आम अलिफ नून अन डाल हे डा अंडा अलिफ मत आ नून आन सीन्वाउसू आंसू अलिफ मत आ नून आन खेसाकिन आंख आप लोगों ने लिखाई की मश्क अपनी कॉपिस पे करनी है अलिफ मत आ और अलिफ पहला कल्मा में तर्जमा ये आपने याद करना है और आपने जो रिटन वर्ट करना है वो अपना इस तरहां से करना है यह देखें अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखेगा दिल लगा कर पढ़िएगा तेंक यू अलाफेज